Friends, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ सूरत के फेमस पोंक की भेल की रेसिपी। स्पेशली विंटर की सीज़न में सूरत में पोंक बहुत आता है, यानी कि साउथ गुजरात में पोंक की मात्रा बहुत होती है। तो ये हेल्दी और टेस्टी चाट सिर्फ आप पाँच मिनट में घर पे आसानी से बना सकते हो। और कोई भी चाट में यूज़ होने वाली हरी चटनी की भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे आप स्टोर भी करके लंबे समय तक फ्रीज़ में रख भी सकते हो। और मैंने यहाँ पे सूरत की जो पोंक नगरी है उसमें पोंक कैसे बनता है उसकी वीडियो भी डाल रखी है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो हम फटाफट से पोंक की भेल बनाना शुरू करते हैं। पोंक की भेल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 200 ग्राम पोंक लिया है। इस पोंक को आप थोड़ा सा रोस्ट भी कर सकते हैं, मैंने यहाँ पे कच्चा वाला ही यूज़ किया है। उसमें मैं डाल रही हूँ एक medium sized का चॉप किया हुआ टमाटर, एक medium sized का चॉप किया हुआ प्याज, थोड़ी सी चॉप की हुई धनिया और दो चम्मच हरी चटनी, आधा नींबू का रस। और यहाँ पे जो हरी चटनी बनाई है वो भी हम घर पे ही आसानी से बनाएंगे। उसमें हम स्वाद अनुसार डालेंगे काला नमक, थोड़ा सा Chaat masala और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे आप घर में जो और वेजिटेबल्स होते हैं जैसे कि खीरा है, गाजर है या फिर बीट रूट है, उसको आप फाइनली चॉप्ड करके या फिर कद्दूकस करके डाल सकते हो, वो अपनी चॉइस के हिसाब से। बस हमने झटपट से इसे मिक्स कर लिया और हमारी पोंक की भेल बनके तैयार हो गई। उसके ऊपर मैं थोड़ा सा यहाँ पे limbu Mari वाली जो sev आती है, थोड़ी सी तीखी और चटपटी आती है, उसको हम डाल रहे हैं। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। अगर आप ये भेल डाइट के लिए या फिर वेट लॉस के लिए बना रहे हो तो फिर ये स्किप भी कर सकते हो। इसके बिना भी ये भेल बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। अब कोई भी चाट के अंदर जो हरी चटनी यूज़ होती है, और मैंने यहाँ पे पोंक की भेल में भी हरी चटनी डाली थी, उसकी रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। उसके लिए मैंने यहाँ पे मिक्सचर जार में एक कप जितनी धनिया लिए है, उसमें वन फोर्थ कप जितने पुदीना डाला है, दो चम्मच चीनी, एक चम्मच नमक, तीन हरी मिर्च, आधी चम्मच अदरक कद्दूकस किया हुआ, एक नींबू का रस। अब हम इसमें डालेंगे चार से पाँच आइस क्यूब को और थोड़ा सा यानी कि लगभग दो चम्मच जितने मूंगफली के दाने। मैंने यहाँ पे कच्चे वाले मूंगफली के दाने यूज़ किए हैं, आप रोस्टेड मूंगफली के दाने को डाल सकते हो या फिर रोस्टेड चना दाल भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इसे हमें अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। तो हमारी हरी चटनी बनके तैयार हो गई है।
यहाँ पे हमने आइस क्यूब का यूज़ किया है। तो ये हरी चटनी है, उसका कलर कुछ दिन के बाद भी बिल्कुल चेंज नहीं होगा। इस हरी चटनी को आप सात से आठ दिन के लिए फ्रीज़ के अंदर स्टोर करके रख सकते हो। इस चटनी का स्वाद भी ख़राब नहीं होगा और कलर भी सेम रहेगा। और इस चाट चटनी को आप भेल के अंदर, पानी पूरी में या फिर सेव पूरी में, किसी भी चाट के अंदर इसे यूज़ कर सकते हो। अब सूरत की पोंक नगरी में आप देख सकते हो कि पोंक कैसे बनाया जाता है। ट्रेडिशनल तरीके से बहुत सालों से पोंक यहाँ पे ऐसे ही बनता है। इसके जो रोप्स होते हैं उसको राख और मिट्टी के अंदर पहले रोस्ट किया जाता है ताकि छोटे-छोटे रोप है वो जल जाए और अंदर के जो दाने होते हैं वो सेपरेट हो जाए। अब सारे रोप को इस तरह कॉटन की थैली के अंदर डाल के उसको इस तरह से लाठी की मदद से एकदम कूटा जाता है ताकि रोप के अंदर जो दाने होते हैं वो सेपरेट हो जाए। फिर इसमें से डस्ट यानी कि कचरा होता है, धूल मिट्टी होती है, इसको इस तरह से अच्छे से साफ़ किया जाता है। ये दो से तीन बार प्रोसेस करने के बाद एकदम साफ़ वाले पोंक के दाने सेपरेट होके मिल जाते हैं। तो इस तरह से बहुत सालों से पोंक नगरी में ट्रेडिशनल तरीके से पोंक बनाया जाता है और इस पोंक से बहुत सारी हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ बना सकते हैं। तो Friends, इस तरह से आप भी पोंक की भेल ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और अगर मैंने पोंक के वड़े की रेसिपी ऑलरेडी channel पर अपलोड करके रखी है, वो भी आप देख के घर पे ट्राई कर सकते हो। और मेरी ये वीडियो और रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा, channel को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.